कार्तिक पूर्णिमा के पावन पर्व पर लाखों श्रद्धालुओं ने लगाई गंगा में आस्था की डुबकी, गंगा तट पर उमड़ा जन सैलाब। खबर बलिया से है, जहां कार्तिक पूर्णिमा के पावन पर्व पर महर्षि भृगु के तपोस्थली के रूप में विख्यात बलिया में लाखों श्रद्धालुओं ने गंगा में आस्था की डुबकी लगाई है। गंगा तट पर श्रद्धालुओं का जन सैलाब उमड़ पड़ा। सुबह से ही श्रद्धालुओं का शिवरामपुर गंगा घाट पर जाने के लिए मेला सा लगा रहा। आधी रात से ही श्रद्धालुओं ने आस्था की डुबकी लगानी शुरू कर दी थी। कार्तिक पूर्णिमा के स्नान के साथ ही महर्षि भृगु के शिष्य दरदर मुनि के नाम से लगने वाले ऐतिहासिक ददरी मेले का भी शुभारंभ हो गया है। आपको बता दें कि श्रद्धालु बलिया में सबसे पहले पहुंचने के बाद गंगा स्नान ही कर रहे हैं। उसके बाद महर्षि भृगु और बाबा बालेश्वर मंदिर में शिवलिंग का दर्शन करके बाबा का आशीर्वाद ले रहे हैं और उसके बाद वो ऐतिहासिक ददरी मेले में पहुंचकर मेले का आनंद ले रहे हैं। इस बीच दूर दराज से आए श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए जगह जगह सैकड़ों समाज सेवियों और नेताओं ने भव्य भंडारा, चाय नाश्ता और स्वास्थ्य शिविर समेत तमाम शिविर लगाकर लोगों की सेवा में जुट गए हैं। कार्तिक पूर्णिमा और ददरी मेला की सुरक्षा की दृष्टि को देखते हुए भारी संख्या में पुलिस बल की भी तैनाती कर दी गई है। UPNews9 के लिए बलिया से अमित कुमार की रिपोर्ट।